नवस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं इंडिया परेटो हिंदी मैं अभी मैंडपुरी जिला के आरेस यादव कोल स्टोरेज पर हैं यह जी मैंडपुरी रोड वोगां परिस्टित है और अभी आप वीडियो में दे सकते हैं यहाँ पर आलू लगादार स्टोर में रखने क नहीं वर्पाएंगे उसकी आपको समस्त जानकारी अभी हम यहां के ऑनर से बात करके देंगे यहां पर मेरे सायथ मोहित और विकाश जी हैं यह जैतूलपुर के हैं अभी यह इस स्टोर में आलू लेके आए थे आप वीडियो में देख सकते हैं इस तो आलू उतारा जारा आँ अभी इनसे आलू के बारे में बात करेंगे कि यह कैसी पाइदाबार है और कौन सा अलू लेके आए और कौन कौनसी वराइटिक का आपके इनके तर वहता है और क्या रिर्ट चलनल और आलू कियानाम है आपका पाच बीगे में इस साल आलू की पैदावार जैसे बताए जा रहा है कम है तो आपके गौँज जैतूलपुर में कैसी पैदावार है? पैदावार का इस साल आलूग कैसे पैदावार है आपकी यह यह कितने परसंट आलूग पैदावार कमें लगवाग 20 आपने इस साल कितना आलू किया थो चालएस लिए आपने आलू कि आ है तो पिछली साल कितना आलू निकला था जैसा कोई साथ का वी नेकल लाँ नेखल लाँ होई छालिस का भी नेकलेगा है कि तो खेत के इसाफ से पैदाबार है तो इस साल आप पिछली साल से स्टोर में आलू जादा रख रही है और या जादा रही है आप हमारे चैनल के माध्यब से किसानों को या सरकार को को संदेश देना चाहते हैं यह अब की बार ऐसा लग रहा है कि आलू कुछ उचाल लेगा हैं अभी हमारे साथ इस इस two concret owner है अभी आम इन से बारे में बदाइंगे और बताएंगे इस में पुरी स्थे दिर्म हैं आलू की कैसी पैदाबार है और कितना निकल रहा है और इस टोर इस साल फुल हो पाएंगे नहीं हो पाएंगे और पैदाबार कितने परसेंट कम है और यहां के अभी आप वीडियो में देख सकते हैं आलू लगातार इस टोर में आ रहा है और डारेक्ट भी इस टोर में रखा सिंग आप यह जो स्टोर का जिस जगह पर है इसका लोकीशन और इनाम मगारा बता दीजिए कोल्ड इस्टोर का नाम है और सिताल है प्राइबिट लिम्टेद मेंट्री रूड बोगा और इस स्टोर की कैपिशिटी कितनी है इस इस्टोर में पिछली वर्स हमने एक लाग सब्सक्राइब आ रहे हो यह 2004 में सुरू हो गया था 2004 में सुरू हो गया था 2004 में कितने कोल्ड थे उस समय हमारा था अकेलिया आपका इजासरब और इस स्टोर की कैपिशिटी कितनी है कि तो कागज़ों में अलग है बैसे एक लाग साट हैजार प्रते और पिछली साल पूर स्टोर कि आलु कम निकल रहा थोमें कम निकल रहा है प्रति बीगा जो है पंदा याबीश सद्ट कम निकल रहे हैं 55-30 परसंट फैदावार कम है कि वीडियो को मुपन्द करी हूं अगर आज के डेट में आलू के बायू की बात की जाए तो आलू क्या बायू चल रहा है आल इस साल जैसे बैपारी लोग इस टोर में रख रहे हैं रहे हैं और आगे दिखाई दे रहा है और आलू के क्या रेट की बात की जाई इस साल 24 में किसानों को क्या उंबीद है फाइदा रहे फाइदा रहेगा जब इस समय रेट अच्छे तो आगे भी अच्छे रहेंगे लगातार तीन सालों से किसानों को नुक्सान हो रहा है आप भी आलू की बिक्करी करते हो और पिछली साल इस समय क्या रेट आलू चल रहा था इस समय जो है लोगों साड़े तीन सौर रुपए क बीटोर में चाज़ुकी है तो कितने परसेंट कोल्ड फुल हो चुका होगा आपका 25% में आनुक कोंचा है करे और अगर मंतुंच ही चेत्री में पूरी चेत्री सेत्रती बात की जाए है तो IT में में फुरी में कितने कोर्ट हैं अब गुंतिinformat तो नहीं कि बैसे 60-70 होंग और इस साल नए गोल्ड कितने बन गई है नए को दो तो बोगां में बन गई है दो और अगली साल बन जाएंगे और इस चेत्र में आलू की कौन कौन सी पहराइटी का जाँ अंतर होता है अधुरेड होता है है अग्याद लाल अलू कितना होता है लाल लालो तो होता है लेकिन परसेंट कितना होता वह अलग बात रही आई अध्य जाहता है और आप हमारे चेहनल जो इंडिया अधि और यइंधी है और जो हमारे उथ्टर पंच्रिय मंगाल के दर्शक वीडियो देखते हैं उनको आप कोई संदेश देना चाहते हो जो वीडियो को देखते हैं पस्चिम बंगाल के भी किसान देखते हैं उत्तर-प्रदेश के देखते हैं संदेश यह है को बढ़िए तरीके से ट्रेक्टरों से आलू खुदवाई यह जिससे की आलू खराब نہ वह क्याति आलुजो ऐ बहुत जल्दी ज्यादा महात्रा में खराब wnोता है क्यासिया उन्तुमृषियार्भो में खराब नहीं कि धाए रहती है और यह महाण कृषियार्णी आलु यह नए नहीं बताते इसकी क्या कैसे पैद हमात्रा- Flynnी निकलता है खराब भी ज्यादा होता है जैसे में पूरी जिला में आलू की पैदावार चारों तरफ हमने बात कि यह 25-30 परसेंट कम है यह रखवे में पिछली साल से कम लगा जाना लगा है और पैदावार कमें किस वज़े से हम जैसे कोहरा या पाला के बज़े से जादा रुक्सान हुआ है अभी आप देख रहे थे अभी हमने आरह से ताले में इनके ऑनर से बात की आलू के बारे मैं आपको बताया कि आपर रहोने आलू के बारे में जानकारी दीए और इसी प्रकार की आलू संबंदित वीडियो पा अगर आप फेस्बुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद